साथियों टेकनोलोजी का गलत इस्तिमाल हो और टेरोरिज्यम भी हो या फिर साइबर थ्रेट हो ये पूरे विश्व के लिए बहुत बड़ी चुनवती है नए सिकुरिटी चैलेंजिज को देखते हुए दुनिया की तमाम डिफेंस फोर्सेज नए टेकनोलोजी को इवाल्व कर रही है भारत भी इससे अचुता नहीं है साथियों इंटरनेट आप तींग्स हो या बीक डेटा एनालिटिक्स आटोनमस सिस्टीम हो या 3D प्रिंटिंग आने वाले कल ही हर टेकनोलोजी पर भारत में आज रिसर्च एंड डेवलोप्मेंट का काम निरंतर चल रहा है भारतवारा डिफेंस सेक्टर में आर्टिफिशल इंट्रिजेंस को बढ़ाने के लिए एक रोड मैप तैयार किया गया है यहां कई प्रोटोटाइप भी आज लॉंच किये जा रहे हैं हमारा लक्ष यह है कि अगले पांच वर्सों के दोरान डिफेंस सेत्र में आर्टिफिशल इंट्रिजेंस के कम से कम 25 प्रोड़क्ट विक्सित किये जाए